हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
भाजपा काटेगा सत्तासी विधायकों के टिकट। भाजपा राजस्थान चुनाव में इस बार हार की आशंका वाले विधायकों को चुनाव के मैदान में नहीं उतारेगा। पता चला है कि भाजपा ने अपने मौजूदा विधायकों में से सत्तासी विधायकों के टिकट काटने का मन बना लिया है। टिकटों को लेकर कराए गए एक सर्वे और रायशुमारी के आधार पर पार्टी में इस मामले को लेकर प्रदेश और केंद्रीय नेतृत्व में भी सहमति बन गई है। प्रदेश और केंद्रीय नेतृत्व दोनों ही हार की आशंका वाले विधायकों को टिकट काटने के पक्ष में हैं। बता दें कि विधानसभा चुनावों के लिए प्रत्याशी चयन को लेकर पिछले लंबे समय से भाजपा में मंथन चल रहा है। इसके लिए पार्टी की ओर से कई स्तर पर सर्वे भी कराए गए हैं। इनमें विधायक की परफॉर्मेंस समेत कई बिंदुओं पर फोकस किया गया था। उसके बाद हाल ही में भाजपा ने दो चरणों में प्रत्याशी चयन के लिए तीन-तीन दिन तक रायशुमारी कर महामंथन भी किया था। रायशुमारी का पहला चरण 14 से 16 सितंबर तक पाली के रणकपुर में किया गया था। वहां जोधपुर, उदयपुर, बीकानेर और कोटा संभाग की 102 सीटों के लिए रायशुमारी की गई थी। सूत्रों के अनुसार उसके बाद निकले निष्कर्ष के आधार पर प्रदेश और केंद्रीय नेतृत्व में इस बात पर सहमति बनी कि हार की आशंका वाले सत्तासी विधायकों को इस बार मैदान में नहीं उतारा जाएगा, उनकी जगह नए चेहरों को मौका दिया जाएगा। उसके बाद दूसरा चरण 20 से 22 सितंबर तक जयपुर के आमेर में किया गया था। इस चरण में जयपुर, अजमेर और भरतपुर संभाग की अट्ठानवे सीटों पर रायशुमारी की गई थी। रायशुमारी के लिए दोनों चरणों में पार्टी के बत्तीस श्रेणी के करीब दस हजार पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं को बुलाया गया था। इस महामंथन में मुख्यमंत्री श्रीमती वसुंधरा राजे और प्रदेशाध्यक्ष से लेकर चुनाव अभियान से जुड़े तमाम वरिष्ठ नेता शामिल हुए थे। जयपुर से JAGRUK TV की रिपोर्ट।